To my YouTube channel. Exercise 6.4 से क्वेश्चन नंबर 5 करेंगे। ABCD is a quadrilateral. ABCD एक क्वाड्रिलेटरल है। इज आपसे पूछा है कि AB plus BC plus CD plus DA यानी चारों साइड का जो सम है वो छोटा होगा twice of AC plus BD। इस क्वाड्रिलेटरल के दोनों डायगोनल का सम और उसका जो डबल है वो बड़ा होगा चारों साइड के सम से। ये चीज आपसे इसमें पूछी है। चलिए क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। तो इसके अंदर क्या करेंगे कि जहां डायगोनल इंटरसेक्ट हो रहे हैं ना, इस पॉइंट को हम कुछ मान लेते हैं। लेट सपोज इसे मैं ओ मान लेता हूं। अब इसके अंदर बारी बारी से इन चारों ट्रायंगल्स को लेके ये छोटे छोटे चार ट्रायंगल बन गए। इसके अंदर A O B, B O C, C O D और डी ओ ए। इन चारों ट्रायंगल्स को लेके बारी बारी से हम इनमें length of length of sides of triangle वाली प्रॉपर्टी लगाएंगे। और ध्यान रखने की बात यह होगी कि जो A B, B C, C D और डी है, ये चार साइड्स जो हम एक तरफ लेंगे और जो डायगोनल्स के पार्ट हैं उनका जो सम है वो हम एक तरफ लेंगे। चलिए सबसे पहले ट्रायंगल ए ओ बी को ले लेते हैं। तो सॉल्यूशन के अंदर in triangle A O B, A O B के अंदर ए ओ और ओ बी ये डायगोनल्स के पार्ट है ना, डायगोनल्स को हमें एक तरफ रखना है। तो ए ओ ओ बी का जो सम होगा वो बड़ा होगा ए बी से। यही तो प्रॉपर्टी होती है कि किसी भी ट्रायंगल की दो साइड्स का सम तीसरी साइड से बड़ा होता है। तो ए ओ बी के अंदर ए ओ प्लस ओ बी इन दोनों का सम बड़ा होगा ए बी से। ये रिजल्ट नंबर वन। अब दूसरे ट्रायंगल को ले लेते हैं बी ओ सी को। In triangle B O C, B O C के अंदर भी डायगोनल वाले पार्ट्स जो है वो हमें लेफ्ट में रखने हैं। हर बार ऐसा ही करेंगे हम। B O O C, B O plus O C का सम बड़ा होगा बी सी से। ये रिजल्ट नंबर टू। अब तीसरा ट्रायंगल लेंगे C O D. In triangle C O D, C O D के अंदर सी ओ और ओ डी का सम बड़ा होगा सी डी से। तो C O plus O D greater होगा सी डी से। ये result number three. Fourth triangle लेंगे D O A. In triangle D O A, इसमें डायगोनल्स के पार्ट हैं D O A O, D O plus A O और ये दोनों मिलके ग्रेटर होंगे तीसरी साइड से ट्रायंगल के अंदर जो कि ए डी है।
तो ये चार इक्वेशंस आ गई हैं। सबसे पहले इसी बात का आपको इसमें ध्यान रखना है कि चार जो ट्रायंगल बनेंगे उनमें डायगोनल्स के जो पार्ट हैं उनका सम एक तरफ रखना है और जो साइड है उसे एक तरफ रखना है। अब इन चारों को ऐड कर देते हैं। Adding 1 2 3 and 4। तो लेफ्ट वाली चीज लेफ्ट में जुड़ती चली जाएंगी। तो यहां पे लेफ्ट में क्या है, ए ओ बी ओ, ये लेफ्ट का है, ये लेफ्ट है, ये लेफ्ट है, ये लेफ्ट है, ये सारी चीजें लेफ्ट में जुड़ेंगी। तो A O plus O B plus B O plus O C plus C O plus O D plus D O plus A O, ये चारों मैंने जोड़ दी हैं। और बीच में साइन वही आएगा जो इन सबके बीच में सेम साइन है। ये ग्रेटर का है ना, तो ग्रेटर का साइन आएगा। राइट वाली चीजें राइट में जुड़ जाएंगी, A B, B C, C D और ये A D. A B plus B C plus C D plus D A. D A बोले या ए डी बोले एक ही बात है, डी ए। अब यहां से रिजल्ट निकालते हैं। तो लेफ्ट साइड में आप देखोगे कि जैसे यहां पे ये ए ओ लिखा हुआ है, ये यहां पे दो बार लिखा हुआ है, ए ओ और ये ए ओ, तो मैं इसे दो बार लिख सकता हूं, यानी twice of A O plus इसी तरह से ये जो बी ओ है, ये बी ओ और बी ओ, इसे मैं ट्वाइस ऑफ बी ओ लिख सकता हूं। ऐसे सी ओ और सी ओ, सी ओ ओ सी एक ही बात है, ये भी दो बार लिखा हुआ है, तो इसे मैं ट्वाइस ऑफ सी ओ लिख सकता हूं। और इसके बाद डी ओ और डी ओ, ये ट्वाइस ऑफ डी ओ हो गया है और ये ग्रेटर देन होगा इन चारों साइड से। तो A B plus B C plus C D plus D A. अब यहां पे मैं इस तरह का पेयर बनाऊंगा ताकि मेरा डायगोनल बन जाए। डायगोनल बनने के लिए ए ओ के साथ ओ सी का पेयर होना जरूरी है, यानी ए ओ और ओ सी को मैं एक साथ ले लेता हूं अगले स्टेप में। तो twice of A O plus twice of C O, ये दोनों चीजें मैंने एक साथ ले ली हैं। और यहां बी ओ और ओ डी को एक साथ ले लेता हूं क्योंकि इनसे मिलकर डायगोनल बन रहा है। तो twice of B O plus twice of D O, ये ग्रेटर देन होगा इन चारों साइड के सम से। ये मैंने कॉपी कर दिया है।
अब यहाँ देखिए ए ओ और सी ओ, ए ओ सी ओ जो है मिलके डायगोनल बन रहा है और इन दोनों में यहाँ पे टू भी लिखा हुआ है, तो टू इन दोनों टर्म्स में से मैं टू कॉमन ले लेता हूँ बाहर की तरफ, तो दोनों में से मैंने टू ले लिया, तो यहाँ पे ए ओ और प्लस सी ओ बच गया इस स्टेप में। इसी तरह से बी ओ और D O, B O D O B D diagonal बन रहा है और इन दोनों में टू कॉमन है, टू बाहर ले लिया और B O plus D O की फॉर्म में मैंने अंदर लिख दिया। ये आगे सेम टू सेम ऐसे ही कॉपी रहेगा, ग्रेटर देन का निशान और ये चारों साइड का सम। अब यहाँ रिजल्ट बनाते हैं, ये टू है, टू का टू हो गया, ए ओ और सी ओ, ए ओ सी ओ मिलके ए सी डायगोनल बन गया, तो इसकी जगह पे हम ए सी लिख सकते हैं, प्लस यहाँ टू का टू, बी ओ और D O, B O D O ये बी डी डायगोनल बन गया, तो इसकी जगह हम बी डी लिख सकते हैं। आगे सारा same to same, greater than का निशान और ये चारों sides A B plus B C plus C D plus D A. अब ये दो टर्म्स आ गई हैं, इन दोनों टर्म्स के अंदर भी जो है टू कॉमन है, तो टू मैं बाहर ले लेता हूं और यहां क्या हो गया ए सी, यहां प्लस टू बाहर आ गया तो यहां बच गया बी डी और आगे same to same copy, greater than A B plus B C plus C D plus D A. अब इस पे आप ध्यान दीजिए, यही आपका रिजल्ट है। यहां रिजल्ट आ गया है कि twice of sum of diagonals, यानी twice of A C plus B D, A C B D का जो डबल है वो बड़ा है किससे, इसकी चारों साइडों से। और यहां भी आपको यही पूछा है कि क्या ऐसा है, बस फर्क इतना है कि ये राइट साइड में है और ये लेफ्ट में है। यहाँ रिजल्ट में आपका उल्टा हो गया है, लेकिन साइन अपनी जगह पे ही है। डायगोनल्स की तरफ बड़ा निशान है, साइड की तरफ छोटा निशान है, यहाँ भी डायगोनल्स की तरफ बड़ा निशान है, साइड्स की तरफ छोटा है। तो ये बात और ये बात बिल्कुल सेम सेम है, यानी ट्वाइस ऑफ डायगोनल्स का सम ग्रेटर है चारों साइड्स के सम से। तो जैसा इसमें पूछा है कि क्या ऐसा है, तो बिल्कुल ऐसा ही है। तो हम आंसर में लिख देंगे yes this statement is true, ये बिल्कुल ठीक लिखा हुआ है। क्वेश्चन खत्म। तो स्टूडेंट बस इतना ही, नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।